आज मैं आपको पैंट का डिज़ाइन बता रही हूँ। तो यहाँ मैंने ये पैंट की जो डिज़ाइनिंग है उसके लिए मैंने यहाँ पर एक पट्टी ली है लंबी। तो इस पट्टी को मैं जो चौड़ाई है वो अपने आप हिसाब से रख सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं जो चौड़ाई इसकी ले रही हूँ सिलाई में तो वो मैंने डबल की हुई है और डबल में मैं इसको एक अंगल की उंगली के हिसाब से आप नाप सकते हो और इस पर सिलाई लगा रही हूँ। ये डिज़ाइन बहुत ही यूनिक है एंड इजी है। इसे आप अपने घर में बहुत अच्छे से यूज़ लगा, अपने पैंट में लगा सकते हो। तो यहाँ पर ये मैंने बहुत इजी स्टेप में आपको बताने की कोशिश की है और आप प्लीज़ इसे ट्राई करें। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसको अपनी पट्टी को सीधा कर लेंगे इस तरीके से, और जो मेरी ये सिलाई दिख रही है वो मैं नीचे की साइड लूँगी और इस पर आयरन कर लूँगी। अब मैंने यहाँ पे एक अखबार का पेपर, अखबार लिया है। तो यहाँ पर जो मैंने इसको छोटे छोटे साइज़ में कटिंग कर लिया है, जो मैंने पट्टी सीधी की है उसको मैंने इस तरीके से कटिंग किया है छोटे साइज़ में। अब मैं यहाँ पर इस तरीके से आप देख सकते हैं, थोड़ा आप गैप दे दें, जो कि फिटिंग का गैप है ये दो इंच का आगे वाला। अब मैं यहाँ पे थोड़े थोड़े गैप से यहाँ इस तरीके से रखते चली जाऊँगी। यहाँ पे अगर आपको थोड़ा ज़्यादा गैप देना है तो आप दे सकते हो, और अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा कम भी कर सकते हो। सो मैंने यहाँ पे इस तरीके से बिल्कुल गैप देते हुए एक सार सब देखना है कि सभी में बिल्कुल बराबर गैप आना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं बराबर गैप के हिसाब से ये पट्टियाँ लगा रही हूँ। ये पट्टियाँ, सारी पट्टियाँ हम इस तरीके से लगाएंगे। और ये ध्यान रहे जो आपका दूसरा वाला पैटर्न है उस पर भी आप सेम इस तरीके से ही ये पट्टियाँ लगाएं। और यहाँ पर मैं ये दो इंच का ही यहाँ पर छोड़ रही हूँ, दो इंच ही मैंने उधर छोड़ा है, क्योंकि ये दो इंच छोड़ने का ये रीज़न है कि मैं जब मैं फिटिंग लगाऊंगी तो उसमें ये इस तरह दिखेगा। यहाँ पर जो है हमने यहाँ पर अब दूसरी साइड से भी इस तरीके से ये कर लेना है ताकि ये पट्टियाँ खिसके नहीं। तो यहाँ पर मैं दूसरी साइड से भी बिल्कुल हिसाब से पट, ये पट्टियाँ हिसाब पे रख करके कि दोनों साइड से गैप बराबर आए और यहाँ सिलाई लगा लूँगी। ये देख सकते हैं मैंने दूसरी साइड भी यहाँ डिज़ाइनिंग की पट्टी जो है वो बहुत हिसाब से लगा ली है। अब जो मेरी एक्स्ट्रा पट्टी है मैं उसको यहाँ पर कटिंग कर दूँगी। यहाँ मैंने ये सारी जो एक्स्ट्रा पट्टी निकल रही है एक साइड से, यहाँ मैं इसको कटिंग कर देती हूँ। ये देख सकते हैं आप।
ये ध्यान रहे आपका कि ये जो पट्टियाँ हैं हमारी यह अखबार थोड़ा सा फट वगैरह जाता है तो इसको आपको ध्यान में रखना होगा कि ये फटे नहीं, क्योंकि हम पहले पूरा पैटर्न तैयार करके ही इस अखबार को निकालेंगे। इसमें फिनिशिंग आती है, इस वजह से ये पैटर्न हम अखबार पे लगा रहे हैं। इस तरीके से मैंने दोनों साइड ही आप देख सकते हैं, ये अब हमने पैटर्न बिल्कुल अखबार पे ही रखा हुआ है। अब यहाँ मेरे पास ये मेरी पैंट है जो कि मैंने रेडी की हुई है, ये मेरा नीचे वाला जो हिस्सा है पैंट का। तो यहाँ आप देख सकते हैं, मैं सिर्फ आपको पहले ये बता रही हूँ कि यहाँ पर हम इस तरीके से भी इसको नाप लेंगे पहले कि ये हमारा दोनों साइड से बराबर आएगा कि नहीं आएगा। लेकिन मैंने यहाँ पर अपना पहले ही नापा था, ये न्यूज़पेपर मैंने पहले ही नाप लिया था कि ये मेरा बराबर आ जाएगा। लेकिन उसके बाद भी आप एक बार देख लें कि ये दोनों पट्टियाँ बिल्कुल बराबर हों और बराबर हो, और अगर ज़्यादा थोड़ा गैप हो रहा हो तो आप इसे कटिंग कर दें। एंड जो इसका बीचम बीच का सेंटर है वो आप ध्यान दें कि इसके बीचम बीच का सेंटर अखबार के सेंटर से आना चाहिए, पैंट का सेंटर अखबार के सेंटर से बिल्कुल मैच होना चाहिए। उससे क्या है कि जब हम फिटिंग लगाएंगे तब आप देख सकते हैं कि मैं ये किस तरीके से आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ। फिटिंग लगाएंगे तो हम यहाँ पे आप इस तरीके से इसे लगा सकते हो, लेकिन जो एक दूसरा स्टेप है मैं आपको वो बता देती हूँ। तो यहाँ मैंने एक और पैटर्न, एक और पट्टी ली हुई है इतनी चौड़ी, जैसा आप देख सकते हो ये मैं कफ की तरह यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने अखबार के ऊपर वाले साइड ये पट्टी रख के सिल ली है, अखबार की मैंने ऊपर वाले साइड पट्टी रख के सिली थी ये। इस तरीके से आप देख सकते हो कि मैंने इस तरीके से रखी है। और अब मैं यहाँ पर इसको पैक कर रही हूँ, जैसे कि हम कफ पैक करते हैं, मैंने ये चीज़ बताई हुई है। तो यहाँ पर हम इस तरीके से इसे पैक कर देंगे। ये हमने बिल्कुल इस तरीके से इसे पैक कर दी है। यहाँ पर हम इसको जब लगा देते हैं तो ये हमारा नीचे का पैटर्न तैयार हो जाता है। अब हम जो हमारी पैंट है उस पैंट को हम थोड़ा थोड़ा सा अंदर मोड़ रहे हैं फोल्ड के लिए। थोड़ा सा मैंने अंदर मोड़ा है बस, और उसके बाद मैं इसको इस तरीके से रख के सिल रही हूँ। ये जो मैंने अंदर मोड़ा है तो ये मैंने नाप लिया है अपना पैंट को कि लंबाई कितनी आ रही है, उसके हिसाब से मैंने अंदर डाल दिया है और इसे सिल रही हूँ। ये भी बहुत ईजी स्टेप है। एंड जो मैंने आपको पहले बताया है अगर आप वो यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी ईजी है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैंने इस तरीके से सब लगा करके अब ये मैं अखबार निकाल देती हूँ दोनों साइड से जो भी मेरा अखबार का पैटर्न है। तो यहाँ मैं अच्छी तरीके से अखबार निकाल दूँगी। अब आप देख सकते हैं ये हमारा इस तरीके से बन जाएगा। यहाँ पर ये जो हमने बनाया है ये अखबार के यूज़ से हमने बहुत अच्छे तरीके से बना दिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरी बिल्कुल एक के ऊपर एक आ जाएगी ये चीज़, और हम तभी फिटिंग इस तरीके से लगाएंगे यहाँ पर, और यहाँ से भी इधर साइड से हम फिटिंग लगाएंगे ताकि हमारी जो फिटिंग के बाद ये आप देखो ये बिल्कुल इस तरीके से मैच हो जाती है। तो यहाँ पर हमारा बहुत ज़्यादा गैप नहीं आता है, जितना गैप हमारा सारी उसमें आ रहा है इस तरीके से हमारा फिटिंग वाली लाइन में आता है गैप। तो सो ये बिल्कुल रेडी है एंड आप यूज।